बच्चों नेक्स्ट video में आ जाओ, video lecture नंबर 35 में। इसमें हम लोग इंटीग्रल्स के कौन से फॉर्म देखेंगे वो देखो। इंटीग्रल्स ऑफ द फॉर्म, ये फॉर्म याद रखने वाला है, ये जो भी बता रहा हूँ ना, ये फॉर्म आपको याद रखना है। अगर one upon a sine square x plus b cos square x हो डी एक्स, ऐसा हो, समझ में आ रही है बात? यहाँ पे क्या है, साइन स्क्वायर एक्स भी है और कॉस स्क्वायर एक्स भी है, और सिर्फ साइन और कॉस है, ठीक है। डिनोमिनेटर में वन है और सॉरी न्यूमरेटर में वन है और डिनोमिनेटर में क्या है, एक तो साइन स्क्वायर एक्स है और दूसरा क्या कॉस स्क्वायर एक्स है। ए और बी क्या हमारा कांस्टेंट है। एक तो ये हो गया, दूसरा हो गया one upon a plus b sine square x, सिर्फ साइन स्क्वायर एक्स हो डी एक्स, ये दूसरा फॉर्म हो गया। सिर्फ कॉस स्क्वायर एक्स हो, a plus b cos square x हो, या फिर तुम ऐसे देख लो a sine x plus b cos x का होल स्क्वायर हो तो भी चलेगा। और लास्ट में आ गया one upon a plus b sine square x plus c cos square x d x. ये चार फॉर्म देख लो, चार नहीं फाइव फॉर्म्स देख लो, इन पांचों का एक ही एल्गोरिदम है। इसमें क्या बोल रहा है, इसमें देखो क्या है, साइन स्क्वायर एक्स हो और साथ में कॉस स्क्वायर एक्स हो। यहाँ पे सिर्फ साइन स्क्वायर एक्स हो, सिर्फ कॉस स्क्वायर एक्स हो, सिर्फ डिनोमिनेटर की बात कर रहे हैं, और न्यूमरेटर में इन पांचों जो फॉर्म्स हैं इन सब का न्यूमरेटर वन है, याद रखना। फिर क्या हो, ए साइन एक्स, यहाँ पे साइन एक्स और कॉस एक्स लीनियर हो गया बट उसका स्क्वायर आ गया। और यहाँ पे फिर क्या हो, एक ए एक्स्ट्रा आ गया, b sine square x c cos square x, मतलब यही फॉर्म है, इसी फॉर्म है, इसमें एक हमने कांस्टेंट एक्स्ट्रा ऐड कर दिया। इन सब के लिए हम हमें करना क्या है, जो हमारा एल्गोरिदम है वो क्या होगा वो देखो।
Step number one, divide numerator and denominator by cos square x. Numerator और डिनोमिनेटर को किससे डिवाइड करो, कॉस स्क्वायर एक्स से। स्टेप टू में क्या है, रिप्लेस सेकेंट स्क्वायर एक्स। अब न्यूमरेटर को अगर तुम कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करोगे, न्यूमरेटर को, न्यूमरेटर में क्या वन है, वन को अगर यहाँ पे कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करोगे तो one upon cos square x क्या हो जाएगा, sec square x if any in denominator. अगर डिनोमिनेटर में सेक, सेक स्क्वायर एक्स दिख रहा है तो उसे किससे रिप्लेस कर दो, by one plus tan square x से। न्यूमरेटर में टेन ये सेकेंड स्क्वायर एक्स रहने दो, यहाँ पे क्या बोला है, replace sec square x if any in denominator by one plus tan square x. अगर तुम्हें डिनोमिनेटर में सेकेंड स्क्वायर एक्स दिख रहा है तो उसे one plus tan square x से रिप्लेस कर दो, और न्यूमरेटर में तो सेक स्क्वायर एक्स बनेगा ही बनेगा। क्यों? बिकॉज हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को जब सेक स्क्वायर एक्स से डिवाइड करेंगे तो इन पांचों फॉर्म में देख लो, first second third fourth fifth, इन पांचों फॉर्म का न्यूमरेटर क्या है, वन है, तो वन को कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करोगे तो क्या बन जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स। तो न्यूमरेटर में sec square x as it is रहने देना है। डिनोमिनेटर में अगर सेक स्क्वायर एक्स बन गया तो उसे किससे रिप्लेस कर दो, one plus tan square x से। अब बस लास्ट में क्या करो, ये स्टेप नंबर थ्री में put tan x is equals to t, बस टेन एक्स को टी मानो, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देन क्या हो जाएगा, अगर तुमने टेन एक्स को टी माना तो secant square x d x किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, डी टी में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इंटीग्रल्स, ये जो पांचों इंटीग्रल्स है reduces to one upon a t square plus b t plus c d t, इसमें रिड्यूस हो जाएगा। अब इसमें रिड्यूस हो जाएगा तो फिर इसे तो हम सॉल्व करना जानते हैं, ये इंटीग्रल को क्या करेंगे, परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे। परफेक्ट स्क्वायर बनाओगे तो फिर फॉर्मूला लग जाएगा। कौन सा फॉर्मूला लग जाएगा, या तो ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा, या तो ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा, या तो ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा, इसी में से कोई एक फॉर्मूला लग जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अब एक दो क्वेश्चंस कर लेते हैं इसमें। Question number one, evaluate वन अपॉन, चलो एक बहुत आसान सा क्वेश्चन करते हैं। चलो पहला ही जो फॉर्म है ना उसी को इवेलुएट करते हैं। A sine square x plus b square cos square x, इसको इवेलुएट करते हैं। अब यहाँ पे पहला फॉर्म में तो तुम बोलोगे कि आपने तो ए लिखा है, ए बी है, बट यहाँ पे तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ए भी कांस्टेंट है तो ए स्क्वायर भी कांस्टेंट है, बी भी कांस्टेंट है तो बी स्क्वायर भी कांस्टेंट है, है इसी फॉर्म का। तो इसको सॉल्व क्या करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हम लोग क्या करेंगे, कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर देंगे। कर दिया। अब a sine square x plus b cos square x upon cos square x, numerator और डिनोमिनेटर को हमने कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर दिया। तो one upon cos square x क्या हो जाएगा, सेकेंट स्क्वायर एक्स। अब ए अपॉन ए, सॉरी यहाँ पे ए स्क्वायर है, a square sine square x upon cos square x क्या हो जाएगा, a square tan square x हो जाएगा। अब b square cos square x upon cos square x क्या हो गया, बी स्क्वायर। बस हो गया, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब यहाँ पे डिनोमिनेटर में तो कोई सेकेंड स्क्वायर एक्स नहीं बना। अगर डिनोमिनेटर में सेकेंड स्क्वायर एक्स बनता तो उसे किससे रिप्लेस करते, one plus tan square x से। तो डिनोमिनेटर में तो सेकेंड स्क्वायर एक्स नहीं है, तो बहुत अच्छी बात है। न्यूमरेटर के सेकेंड स्क्वायर एक्स को टेन में कन्वर्ट नहीं करेंगे। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, put tan x is equals to t. हमने क्या कर दिया, टेन एक्स को टी बोल दिया। तो टेन एक्स को टी बोला तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, second square x d x किस में कन्वर्ट हो गया, डी टी में कन्वर्ट हो गया। तो ये हो गया d t upon a square t square plus b square. अब ये तो बहुत आसान हो गया, ये तो d t one upon a square common ले लो, तो क्या होगा, t square plus b square upon a square. अब ये जो इंटीग्रल देख रहे हो, ये इंटीग्रल किस में कन्वर्ट हो गया, one upon x square plus a square में कन्वर्ट हो गया, ठीक है ना। तो वन अपॉन ए स्क्वायर तो कांस्टेंट है, बाहर किया, क्या हमें मिल रहा है, d t upon t square plus b upon a का होल स्क्वायर। क्या होता है, x square plus a square का इंटीग्रल क्या होता है, one upon x square plus a square का one upon a tan inverse x upon a plus c होता है। वन अपॉन ए स्क्वायर तो कांस्टेंट है, into one upon a, a का काम बच्चे क्या कर रहा है, b by a, into tan inverse x, x का काम क्या कर रहा है, एक्स का काम क्या कर रहा है, टी अपॉन ए, ए का काम क्या कर रहा है, b upon a plus c. तो ये क्या हो जाएगा, ये एक ए ऊपर जाके इससे कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, one upon a b tan inverse, ये क्या हो जाएगा, a t upon b plus का सी। तो ये हो गया one upon a b टेन इनवर्स ए, और टी किसे हमने माना है, टी हमने माना है टेन एक्स को, तो a tan x upon b plus c, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है ना। अब आ जाओ बच्चे क्वेश्चन नंबर टू में। मान लो कि हो हमारे पास one plus three sine square x plus eight cos square x d x. ये किस फॉर्म का इंटीग्रल है, ये किस फॉर्म का इंटीग्रल है बता दे रहा हूँ। ये हमारे पास इस फॉर्म का इंटीग्रल, ये जो दिख रहा है ना, इस फॉर्म का इंटीग्रल है, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या करेंगे, सॉल्यूशन में डिवाइड करेंगे न्यूमरेटर को, one upon cos square x क्या हो जाएगा, secant square x, one plus three, sorry one upon cos square x, चलो यहाँ पे लिख देता हूँ one upon cos square x plus three sine square x, denominator को भी कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर दिया, plus eight cos square x upon cos square x d x, ऐसे बन गया। तो ये हमारा क्या हो गया, secant square x, one upon cos square x क्या हो गया, secant square x plus three sine square x upon cos square x tan square x, और यहाँ से कॉस स्क्वायर एक्स कैंसिल हो गया, एट डी एक्स। अब देखो डिनोमिनेटर में एक सेकेंट स्क्वायर एक्स बन गया ना, इसको टेन में कन्वर्ट कर दो, तो ये क्या हो जाएगा, न्यूमरेटर में जो सेकेंट स्क्वायर एक्स है इसको कुछ नहीं करना है, इस सेकेंट स्क्वायर एक्स को टेन में कन्वर्ट कर दो, तो one plus tan square x plus three tan square x plus eight d x. तो ये क्या मिल गया हमें, secant square x, three tan square x plus tan square x, four tan square x plus nine d x. One upon four बाहर कर लो, तो ये हो गया secant square x upon tan square x, ये होगा नाइन बाई फोर, तो इसको लिख दिया थ्री बाई टू का होल स्क्वायर डी एक्स। अब पुट करो टेन एक्स को टी, टेन एक्स को टी पुट किया तो हमें क्या मिलेगा, secant square x d x किसके इक्वल हो जाएगा, डी टी के इक्वल हो जाएगा। तो one upon four secant square x d x ये हो गया d t upon t square plus three by two का होल स्क्वायर। फिर ये किसमें कन्वर्ट हो गया, ये integral one upon x square plus a square में क्या होता है integral one upon x square plus a square का, one upon a tan inverse x upon a plus c. तो one upon four into one upon a, a का काम क्या कर रहा है three by two tan inverse, x का काम क्या कर रहा है टी, ए का काम कर रहा है थ्री बाई टू प्लस का सी।
ये टू ऊपर जाके इसे कैंसिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा one upon six tan inverse two t, तो टू, और टी किसे माना है टेन एक्स को, तो two tan x upon three plus का सी, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है ना। Question number three, sine x upon sine three x, इसे कर, <clears throat> इसे सॉल्व करना है। अब क्या करेंगे, सबसे पहली बात, ये तो ऑब्वियस सी बात है कि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से एक साइन एक्स कैंसिल हो जाएगा। साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, three sine x minus four sine cube x. एक साइन एक्स कॉमन ले लो तो क्या होगा, three minus four sine square x. Numerator से और डिनोमिनेटर से हमने साइन एक्स कैंसिल कर दिया। अब बच्चों ये किस फॉर्म का, ये जो इंटीग्रल है ये किस फॉर्म का दिखा देता हूँ। ये इंटीग्रल आ गया तुम्हें इस फॉर्म का आ गया, देख लो इस फॉर्म का इंटीग्रल आ गया one upon a plus b sine square x का आ गया। यहाँ पे बी का काम क्या कर रहा है, बी का काम कर रहा है तुम्हें माइनस फोर, देखो बी का काम कर रहा है माइनस फोर, ए का काम क्या कर रहा है थ्री। क्या करेंगे, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को हम लोग किससे डिवाइड करेंगे, कॉस स्क्वायर एक्स से। तो न्यूमरेटर में क्या बन जाएगा, सेकेंट स्क्वायर एक्स, क्या बन जाएगा three secant square x minus four tan square x. फिर डिनोमिनेटर में जहाँ सेकेंट स्क्वायर एक्स दिखा उसे किसमें कन्वर्ट कर देंगे, टेन में। तो ये हो गया secant square x upon three one plus tan square x minus four tan square x d x. तो ये क्या हो गया हमारा secant square x upon three plus three tan square x minus four tan square x d x. तो ये क्या हो गया secant square x upon three minus tan square x d x. फिर अब यहाँ पे पुट कर दो टेन एक्स को टी, टेन एक्स को हमने क्या पुट करना है टी, तो यहाँ से क्या होगा, डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो secant square x d x क्या हो जाएगा डी टी। तो ये क्या हो जाएगा d t upon three minus t square.
माइनस कॉमन ले लो तो क्या हो जाएगा d t t square minus three, three को क्या लिख दिया रूट थ्री का होल स्क्वायर। अब बच्चे ये किसमें कन्वर्ट हो गया, ये कन्वर्ट हो गया x square minus a square d x में। क्या होता है one upon two a log mod x minus a upon x plus a plus c, ये होता है ना इसका इंटीग्रल। तो बस हो गया ये minus one upon two, a का काम क्या कर रहा है रूट थ्री, तो one upon two a log mod x का काम क्या कर रहा है टी, तो t minus root three upon t plus root three plus c. But answer तो हम टी में छोड़ नहीं सकते, आंसर तो हमें एक्स में देना होगा, तो minus one upon two root three log t किसे हमने माना है टेन एक्स को, तो tan x minus root three upon tan x plus root three plus का सी। समझ में आ रही होगी बात, ठीक है ना। ये हो गया बच्चों question number three. Question number four में आ जाओ। Two sine x plus three cos x का होल स्क्वायर सॉल्यूशन। अब इसमें क्या करेंगे सोचो, फिर वही न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को किससे डिवाइड करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हम डिवाइड करेंगे कॉस स्क्वायर एक्स से, तो यहाँ क्या बन जाएगा सेकेंट स्क्वायर एक्स। यहाँ का डिनोमिनेटर क्या है two sine x plus three cos x whole square upon cos square x d x. तो ये तो हो गया हमारा सेकेंड स्क्वायर एक्स में, और ये तो कॉस एक्स ऐसे हो जाएगा two sine x upon cos x, cos x अंदर चला जाएगा plus three cos x upon cos x, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया ये सेकेंड स्क्वायर एक्स अपॉन क्या होगा three tan x plus three का होल स्क्वायर, सॉरी थ्री नहीं टू टेन एक्स, थ्री की जगह क्या है टू, टू टेन एक्स। अब क्या करेंगे, फिर वही टेन एक्स को टी मान लो, सिंपल सा काम करना है, तो पुट टेन एक्स को टी मान लो, एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या हो जाएगा second square x d x किस में कन्वर्ट हो जाएगा डी टी में, तो यहाँ पे क्या हो गया ये d t upon two t plus three का होल स्क्वायर। अब इस ये किस फॉर्म का आ गया, ये हो गया चलो एक बार और लिख लेते हैं इसको, इसको ऐसे लिख लेते हैं, टू टी प्लस थ्री पे power minus two d t. अब ये किस फॉर्म का आ गया, ये आ गया x to the power n d x का फॉर्म आ गया। क्या होता है, एक्स पे power n plus one upon n plus one plus का सी, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा, टू टी प्लस थ्री पे power minus two plus one upon minus two plus one. बस मिस्टेक मत करना, यहाँ टू से डिवाइड भी करेंगे, लीनियर फंक्शन है ना, ये ऑलरेडी कई बार बता चुका हूँ मैं, प्लस सी। तो क्या हो जाएगा ये, ये माइनस इधर, यहाँ माइनस तो इससे ये नीचे आ जाएगा, ये हो जाएगा two t plus three into one upon two plus c. क्या हो गया ये minus one upon two into one upon two, और टी किसे माना हमने, टेन एक्स को, तो two tan x plus three plus c, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, ये था हमारा question number four. Question number five में, क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है, इवेलुएट फर्स्ट पार्ट क्या है हमारा, one upon three plus sine two x d x, one upon two minus three cos two x d x, ठीक है। अब क्या करें इसमें, सॉल्यूशन आते हैं फर्स्ट में। अब यहाँ पे तो साइन टू एक्स आ गया, one upon three plus sine two x आ गया। ये बड़े आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। इसमें सबसे पहले तुम क्या करो, इसको तुम क्या लिखो, वन अपॉन थ्री, ठीक है, थ्री को जगह लिख दिया टू प्लस वन, चलो लिख देता हूँ, प्लस साइन टू एक्स को क्या लिखेंगे, two sine x into cos x d x, ऐसे लिख लिया। और ये क्या हो जाएगा वन अपॉन टू, इस वन को क्या लिख लिया, sine square x plus cos square x और plus two sine x cos x. अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करो, तो ये क्या हो जाएगा, secant square x, two upon cos square x, two secant square x, फिर sine square x upon cos square x, tan square x, cos square x upon cos square x, one. इसको जब डिवाइड करोगे ना कॉस स्क्वायर एक्स से, तो एक कॉस कैंसिल हो जाएगा, फिर ये टू टेन एक्स आ जाएगा।
और मैंने जैसा बोला कि जब भी तुम्हें डिनोमिनेटर में सेकेंट स्क्वायर एक्स दिखे उसे किस में कन्वर्ट कर दो, one plus tan square x. तो हमारे पास क्या हो गया ये secant square x two secant square x को लिख दिया one plus tan square x plus tan square x plus one plus two tan x d x. तो ये क्या हो गया हमारा secant square x two plus two tan square x plus tan square x plus one plus two tan x d x. Two tan square x plus tan square x, three tan square x हो गया। यहाँ पे एक ऑलरेडी टू टेन एक्स है और टू प्लस वन थ्री हो गया डी एक्स। फिर पुट कर दो, put tan x is equals to t, tan x को टी मान लो, तो क्या हो जाएगा secant square x d x किसके हो जाएगा डी टी के इक्वल हो जाएगा। तो हमारा क्या हो गया ये d t upon three t square plus two t plus three. अब ये तो हो गया, फिर डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक आ गया, तो डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक होता है तो क्या करते हैं, परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करते हैं। तो पहले थ्री को बाहर निकाला, तो डी टी अपॉन क्या हो गया t square plus two by three t plus one. फिर टी का कॉफिशेंट क्या है two by three, two by three का हाफ क्या होगा वन बाई थ्री, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे t square plus two by three t, one by three से के स्क्वायर को ऐड करेंगे और ये सब्ट्रैक्ट करेंगे प्लस वन ऐड करेंगे, तो ये हो जाएगा one by three d t upon ये हो जाएगा t plus one upon three का होल स्क्वायर, यहाँ से यहाँ तक माइनस कॉमन ले लेंगे तो one by nine minus one d t. तो ये क्या हो जाएगा one by three d t upon t plus one upon three का होल स्क्वायर, और क्या होगा one minus nine minus eight upon nine, तो ये हो जाएगा प्लस एट अपॉन नाइन, ऐसे हो गया, ठीक है ना। अब इसको तुम क्या लिखो वन बाई थ्री और यहाँ पे डी टी कर लिया और ये हो गया t plus one upon three एट को क्या लिख सकते हो, एट को लिख सकते हो तुम टू रूट टू, और यहाँ पे नाइन को थ्री का होल स्क्वायर। अब ये किसमें कन्वर्ट हो गया, ये कन्वर्ट हो गया d x upon x square plus a square में। ये इसका क्या होता है, one upon a tan inverse x upon a plus c. इसका क्या होता है, one upon a tan inverse x upon a plus c, यही होता है ना। तो बस हो गया, सॉल्व हो गया ये। तो ये क्या हो जाएगा, one upon three into one upon a, a क्या है two root two by three, ये थ्री ए थ्री कैंसिल हो गया। फिर टेन इनवर्स एक्स, एक्स का काम क्या कर रहा है t plus one upon three upon a, a का काम क्या कर रहा है two root two by three plus का सी। तो ये हो गया one by two root two, और ये क्या हो गया टेन इनवर्स क्या होगा ये three t plus one upon two root two plus का सी। तो ये हो गया one by two root two tan inverse t किसे माना है टेन एक्स को, तो three tan x plus one by two root two plus का सी, ये आंसर हो गया। एक लास्ट क्वेश्चन और करेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। मान लो क्वेश्चन नंबर सिक्स में one minus two minus three cos two x है, इसको सॉल्व कैसे करेंगे? तो ये भी आसान है, two minus three cos two x को तुम फॉर्मूला लिख सकते हो cos square x minus sine square x. तो क्या हो जाएगा ये one upon two minus three cos square x plus three sine square x. फिर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर दो, तो ये क्या हो जाएगा secant square x upon two upon cos square x, तो two secant square x minus three upon cos square x, तो minus three plus three tan square x d x. फिर डिनोमिनेटर में सेकेंट स्क्वायर एक्स आ गया, क्या करेंगे टेन में कन्वर्ट कर देंगे, one plus tan square x minus three plus three tan square x d x.
ये क्या हो गया, यहाँ से two tan square x plus three tan square x, ये फाइव टेन स्क्वायर एक्स, और यहाँ से क्या होगा two minus three, two minus three minus one d x, one upon five common ले लिया तो ये हो गया secant square x upon tan square x, tan square x minus one upon five, तो इसको लिख दिया minus one upon root five का होल स्क्वायर डी एक्स। अब हमने क्या किया, फिर वही put tan x is equals to t, tan x को टी माना तो हमें क्या मिल गया secant square x d x किस में मिल गया डी टी में, तो कन्वर्ट हमारा क्या हो गया वन अपॉन फाइव, और ये secant square x d x ये तो डी टी में चेंज हो गया, और ये t square minus one upon root five का होल स्क्वायर। फिर ये किसमें कन्वर्ट हो गया one upon x square minus a square में, क्या होता है one upon two a log mod x minus a upon x plus a plus c, तो ये हो गया one upon five into one upon two a, a का काम क्या कर रहा है one by root five, log mod x, x का काम कर रहा है t minus one upon root five upon t plus one upon root five plus का c. Five by root five क्या होगा, five by root five root five, तो one upon two root five, और ये लॉग क्या होगा root five t minus one upon root five t plus one plus का सी, तो ये हो गया one by two root five log mod root five, और टी किसे हम लोग लिखेंगे, टी तो टेन एक्स को बोला है तो root five tan x minus one upon root five tan x plus one c, ये बच्चों आंसर हो गया, ठीक है ना। नेक्स्ट video में हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट फॉर्म करेंगे और नेक्स्ट फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। ओके।